नमस्कार and welcome to Study Glows my dear friends. I hope you all are doing good. दोस्तों, I am sure आपने anupam mittal को जरूर देखा होगा, राइट? आप में से बहुत सारे लोग जो है वो शार्क टैंक इंडिया नाम का प्रोग्राम देखते होंगे और ये anupam mittal साहब जो है ना, ये शार्क टैंक इंडिया के जज हैं। दूसरी एक चीज, शादी डॉट कॉम एक बहुत ही फेमस Website है, उनके भी फाउंडर हैं anupam mittal साहब। आज हम उनके बारे में इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में एप्पल और गूगल इन दोनों कंपनीज को स्ट्रांगली क्रिटिसाइज किया है। पता है उन्होंने क्या कहा? उन्होंने यह कहा कि ये दो टेक्नोलॉजिकली जायंट कंपनीज जो हैं वो आज के जमाने की British East India Company है। अपनी ऐप स्टोर पॉलिसीज के माध्यम से ये कंपनीज जो है ना, ये स्टार्टअप्स को लूट रही है। कौन-कौन से ऐसे रीजंस हैं दोस्तों जो उन्होंने सामने रखे हैं, फिर सरकार को इस पर क्या करना चाहिए, we are going to talk about that as well. और ये दो कंपनीज जो हैं इन पर कुछ केसेस चल रहे हैं, क्या है ये cases, we are going to talk about that as well. आगे बढ़े उससे पहले बहुत ही क्विकली डियर फ्रेंड्स, मैंने एक प्रोग्राम तैयार किया है, एक कोर्स लॉन्च किया है, इसका नाम है लिमिटलेस लीडरशिप। ये हमारे StudyGlows के मोबाइल ऐप पर अवेलेबल है। डियर फ्रेंड्स, हमारे जीवन में चैलेंजेस कभी खत्म नहीं होने वाले हैं, लेकिन चैलेंजेस को अच्छी तरीके से हैंडल करने के लिए अगर कोई स्किल रिक्वायर्ड है तो that is leadership. इसके साथ I am sure आप सब जो है वो रील्स देखते होंगे, तो if you want to check out productive reels तो do check out my Instagram and Facebook account and do check out this Curiously Education, ये एक यूट्यूब चैनल है मेरी। अब डियर फ्रेंड्स, ये anupam mittal साहब ने जो रीजन सामने रखे हैं उनको हम देख लेते हैं, राइट? उन्होंने एप्पल और गूगल के बारे में यह कहा है कि ये दो कंपनीज जो है ना, ये मिलकर पूरा जो मोबाइल एप्लीकेशन का इकोसिस्टम है उनको कंट्रोल करने का काम करती है। उन्होंने ये बताया कि अब ये दो कंपनीज इतनी जायंट्स हो चुकी हैं, इतनी बड़ी हो चुकी हैं कि ये सारी चीजों को वो कंट्रोल कर रहे हैं, that as well with complete impunity. पता है कंप्लीट इंप्यूनिटी का मतलब ये होता है कि अगर आप कोई गलत चीज करते भी हैं तो भी आपको कोई रोकने वाला नहीं है, आप पर लीगल एक्शंस जो हैं वो उठाई तो जाती है लेकिन आपको कोई फर्क नहीं पड़ता है, आप इतने बड़े हो चुके हैं। That's what complete impunity is all about. इसके साथ उन्होंने यह भी कहा है कि ये दो कंपनीज जो हैं ये 15 से लेकर 30% का टैक्स या फिर कमीशन जो है वो चार्ज करती है। डायरेक्टली जो यूजर्स हैं उनको उतना फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन इनडायरेक्टली जो है यूजर्स को भी फर्क पड़ता ही है। You know what these companies are doing? अगर कोई डेवलपर है, ऐप डेवलपर है, let's say कि आपकी एक्स वाई जेड नाम की कंपनी है और आपका कोई ऐप है, राइट? तो आप जो हैं अगर अपने यूजर्स से कोई फी कलेक्ट करते हैं तो ये जो फी है ना, तो उसका एक बहुत बड़ा चंक 15 से लेकर 30% जितना आप टैक्स या फिर कमीशन के नाम पर ये गूगल और एप्पल जो है वो ऐप डेवलपर से या फिर आपकी जो एक्स वाई जेड कंपनी है उससे कलेक्ट करेगी। तो बेसिकली क्या हुआ कि एक स्टार्टअप जो है उसका जो रेवेन्यू है उसका लगभग लगभग 50% जितना जो है वो ये दो कंपनीज जो है वो बटोर लेती है, कलेक्ट कर लेती है।
And this reminds every one of us of this 1765 का हमारे देश में जो एक एग्रीमेंट हुआ था, ये मुगल एम्परर शाह आलम द्वितीय और British East India Company के बीच में द ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद जो हुई थी, उसमें क्या हुआ था I am sure you all know. कैसे ये जो British East India Company है उसने बैटल ऑफ प्लासी के बाद ये ट्रीटी साइन की और धीरे धीरे करके सारी चीजें जो हैं वो अपने कंट्रोल में लेने लगी। तो यही चीज जो है वो anupam mittal साहब ने ये दो कंपनीज के बारे में बताई है कि ये दोनों कंपनीज जो हैं वो आज के जमाने की न्यू ईस्ट इंडिया कंपनीज हैं, राइट। और ये कंप्लीट एरोगेंस है, बहुत घमंडी हो चुकी है ये कंपनी, राइट। सबसे बड़ा प्रॉब्लम उन्होंने ये बताया ये है कि ये कंपनीज जो है ना, इनको आप कंप्लाई भी नहीं करवा सकते। आप अगर कोई रूल इश्यू करते हैं, कोई नोटिफिकेशन इश्यू करते हैं, तो ये दोनों कंपनीज जो है ना वो आपके यानी कि जो सरकार के रूल्स एंड रेगुलेशंस है, सरकार के नोटिफिकेशंस को भी रिजेक्ट करने लगी है। बहुत सारी जगहों पर ये कंपनीज इस प्रकार की एक्टिविटीज जो है वो कर रही है। और पता है ये सारी कंपनीज क्यों बच जाती हैं? क्योंकि इनकी स्ट्रेटेजी ये रहती है कि जो लीगल प्रोसेस है उनको आप खींचते ही जाइए, जो कहते हैं ना तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, इस प्रकार की चीजें चलती ही जाती हैं। पूरी लीगल प्रोसेस जो है वो इतनी स्ट्रेस हो जाती है, इतना वक्त लग जाता है कि जो केस है उसका कोई कंक्लूजन ही नहीं आता है। और जब तक केस चलते रहता है तब तक ये कंपनीज जो हैं वो अपनी जो भी प्रैक्टिसेस हैं इस प्रकार की मोनोपोलाइज्ड प्रैक्टिसेस को कंटिन्यूएशन में ही रखती है। शार्क टैंक के जज ने यह भी बताया कि सरकारें जो हैं, हमारे देश के बारे में भी उन्होंने बताया कि सरकार जो है वो कोशिश कर रही है, लेकिन ये कंपनीज जो हैं ये टाइम बाइंग टैक्टिक्स जो हैं वो इतनी जबरदस्त तरीके से फॉलो करती हैं। कहते हैं बैटरी ऑफ लॉयर्स, यानी कि एक साथ बहुत सारे उनके लॉयर्स रहते हैं, राइट, और बड़े-बड़े दुनिया के एक्सपर्ट्स जो हैं उनको हायर किया जाता है ताकि टाइम बाइंग टैक्टिक्स जो हैं उनको फॉलो किया जा सके। So this are the reasons, उन्होंने ये सारे रीजंस जो हैं वो सामने रखे हैं, अपने इंटरव्यू में बताया है कि ये सारी चीजें हैं। अब उन्होंने ये भी कहा है कि सरकार को कुछ स्टेप्स उठाने की जरूरत है। मित्तल साहब ने ये बताया है कि ये दो कंपनीज जो है ना, they are acting like the gatekeeper of our economy. फिर से मैं याद दिलाना चाहूंगा कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो क्या करती थी कि कोई भी चीज जो है वो बंगाल से अगर एक्सपोर्ट होती है, राइट, तो उस पर भी अपना एक कमीशन लगता था। कोई भी चीज अगर पोर्ट पर इंपोर्ट होती है, राइट, तो उस पर भी कमीशन लगना था। तो ये दो कंपनीज क्या कर रही हैं, हमारी स्टार्टअप्स जो हैं वो कोई अगर नया ऐप लेकर आ रही हैं, कोई नई चीज कर रही हैं, तो ये सारी चीजों पर ये दोनों कंपनीज जो हैं वो एक प्रकार से टैक्स या फिर कमीशन लगाते हैं। तो हमारी जो इकोनॉमी है ना, इसका ये गेट कीपर, जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी गेट कीपर के तौर पर काम करती थी, वैसे ही एक गेट कीपर के तौर पर डिजिटल प्लेटफॉर्म पर ये कंपनीज जो है वो काम कर रही है। इसी के साथ उन्होंने ये भी कहा है, एक डिमांड रखी है सरकार के सामने कि इस प्रकार की कंपनीज जो रूल्स एंड रेगुलेशंस है, जो लॉज हैं, उनको ट्विस्ट्स एंड टर्न्स करने का काम करती है। जैसे मैंने बताया ना कि बैटरी ऑफ लॉयर्स, एक्सपर्ट्स को हायर किया जाता है, और ये लोग इनडायरेक्टली क्या करते हैं, जो लॉ है उसका जो स्पिरिट है ना उसके साथ छेड़खानी करते हैं। तो ऐसी कंपनीज जो हैं जो पीनल प्रोविजंस के साथ छेड़खानी करती हैं, तो ऐसी कंपनीज पर तो बहुत ही स्ट्रिक्ट एक्शंस लेने की जरूरत है। उन्होंने ये कहा कि ये दो कंपनीज जो हैं ये बुलीज की तरह एक्ट करती हैं और सरकार को एक एग्जाम्पल सेट करने की जरूरत है। इन कंपनीज पर सिर्फ और सिर्फ अगर आप फाइनेंशियल पेनल्टीज लगाएंगे इनको इतना कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा। जुडिशियल ऑर्डर्स जो हैं उनका भी नॉन कंप्लायंस करती है। आप अगर जो जुडिशियल ऑर्डर है उसको फॉलो नहीं करते हैं तो that is considered as a contempt of court. तो इन कंपनीज पर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट भी इसकी जो प्रोसीडिंग है उसको स्टार्ट करने की जरूरत है। और उन्होंने ये भी बताया है कि ये कंपनीज के पास इतने पैसे हैं, इतनी बड़ी कंपनीज हो चुकी हैं कि अगर आप इनको कुछ हंड्रेड मिलियंस ऑफ डॉलर्स की अगर पेनल्टीज भी लगाते हैं ना तो उनके लिए कुछ नहीं, इट्स जस्ट लाइक पीनट्स, कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो कुछ ऐसे स्टैंडर्ड्स क्रिएट किए जाए कि इनको एक मजा चखाया जा सके और ये जो उनका मोनोपोली वाला बिहेवियर है इसको रोकने की पूरी जरूरत है, राइट। तो इस प्रकार की चीजें जो हैं वो उन्होंने सामने रखी है। डियर फ्रेंड्स, बहुत ही ब्रीफली ये दो कंपनीज हैं, इन पर केसेस चल रहे हैं और ये जो केसेस है ना वो ऐप स्टोर पॉलिसीज को लेकर है, राइट। इन चीजों को लेकर ये कंपनीज जो है वो दुनिया के अलग-अलग देशों में क्रिटिसिज्म भी फेस कर रही है और लीगल चैलेंजेस भी फेस कर रही है। ये कंपनीज पर सबसे बड़ा इल्जाम जो है वो ये है कि ये कंपनीज कुछ ऐसी चीजें करती हैं जिसकी वजह से दूसरे लोगों को एंट्री ही नहीं मिलती है, इनकी ही मोनोपोली है। आप देखिए अभी दो ही ऑप्शंस हैं, या तो आप आईओएस यानी कि एप्पल के सिस्टम को यूज करें या तो फिर आप एंड्रॉइड के सिस्टम को यूज करें, राइट। इनके अलावा आप दूसरे कोई भी सिस्टम का इस्तेमाल नहीं कर सकते when it comes to mobile application store, right. तो या तो आप ऐप स्टोर या फिर जो गूगल का जो स्टोर है, राइट, प्ले स्टोर इसको कहते हैं, ये दो ही ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं जिस पर से आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। तो प्योर एंटी कॉम्पिटिटिव बिहेवियर ये कंपनीज करती है। जैसे मैंने आपको बताया ना कि एप्पल पर तो ऐसा इल्जाम है कि वो थर्टी परसेंट जितना कमीशन के नाम पर, फीस के नाम पर पैसे कलेक्ट कर लेती हैं। गूगल के ऊपर भी ऐसा ही इल्जाम था और एक ज्यूरी जो है, ज्यूरी ने तो ये साबित कर दिया, ज्यूरी का डिसीजन ये था कि गूगल जो है वो एंटी कॉम्पिटिटिव कंडक्ट करती ही है। ये दो कंपनीज जो हैं उन्होंने इस प्रकार की सिस्टम क्रिएट की है कि कोई थर्ड पार्टी ऐप स्टोर जो है उसको एंट्री ही नहीं मिल सकती। It's basically called barrier of entry. आपने इस प्रकार की सिस्टम क्रिएट की है कि कोई नई कंपनी इसमें शामिल ही नहीं हो सकती, आपने ऐसे ऊंचे स्टैंडर्ड्स रख दी हैं। तो इस प्रकार से अपनी मोनोपोली जो है उसको प्रैक्टिस करती है। पेमेंट में भी ऐसा है, अगर आप पेमेंट करना चाहते हैं तो ये जो कहते हैं उन्हीं स्टोर्स का आपको इस्तेमाल करना है, ये जो सिस्टम बताए हैं उन्हीं सिस्टम्स का आपको इस्तेमाल करना है। फिर एक केस भी चला था एप्पल पर, फिर एप्पल ने क्या किया, देखिए जो मोबाइल गेम ऐप है उसमें तो एप्पल जो कहेगा वैसे ही पेमेंट आपको करना पड़ेगा, राइट। जो सिस्टम एप्पल आपको बताएगा, फॉर एग्जांपल एप्पल अगर आपको कहेगा कि हमें फोन पे कर दीजिए या फिर एप्पल की जो पेमेंट सिस्टम है उसका ही इस्तेमाल कीजिए, तो you have to do that.
तो मोबाइल ऐप में उन्होंने अभी भी वो पुरानी चीज़ों को ही बरकरार रखा है, क्योंकि ये केस हुआ था, एक जजमेंट आया था, तो इसकी वजह से उन्होंने थोड़े ऐसे चेंजेस किए हैं, राइट। रीडिंग ऐप्स और इन सारी चीज़ों में उन्होंने पेमेंट में थोड़ी बहुत छूट छाट दी है। तो पेमेंट में भी यही लिमिटेशंस या फिर इसी प्रकार के बैरियर्स जो हैं वो इन कंपनीज के द्वारा क्रिएट किए जाते हैं, ऐसे इल्जाम इन पर लगे हैं, राइट। केसेस भी चल रहे हैं। अभी देखिए बहुत सारी चीजें जो है वो प्रूव नहीं हुई हैं और उसके पीछे एक रीजन यह है क्योंकि इन कंपनीज पर अगर कोई केस चलेगा तो एक लंबे समय तक ये केस चलेगा, क्योंकि लाखों करोड़ों अरबों रुपए की भी बात होती है, तो ये कंपनीज जो है वो ईजिली ये केस को सेटल नहीं होने देती। और ग्लोबल लेवल पर अलग अलग ज्यूरिसडिक्शंस में यूनाइटेड स्टेट्स का जो डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस है, फिर federal trade commission, European Union, हमारे देश भारत में कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया जो है उसने भी एप्पल पर, गूगल पर कुछ ऐसे केसेस हैं जिन पर एक स्टैंड लिया है, कुछ ऐसे केसेस हैं जो कंप्लेंट्स हैं जो अभी भी चल रही हैं, और दुनिया के दूसरे ज्यूरिसडिक्शंस जो हैं वहां पर भी इन दोनों जायंट्स के ऊपर कुछ ना कुछ जो कहते हैं केसेस जो हैं वो चलते रहते हैं और चलते आए हैं। So this are the things, right dear friends. अब देखते हैं आगे ये दोनों कंपनीज के साथ क्या होता है, क्या कोई थर्ड प्लेयर को एंट्री मिलती है या नहीं मिलती है, और दुनिया की अलग अलग सरकारें जो है, गवर्नमेंट जो है, वो अगर मिलकर काम करें तभी इसमें कुछ हो सकता है। So that's basically everything in today's discussion, dear friends. Do check out Limitless Leadership Program on Study Glows and do check out my YouTube channel, Curiously Education. Thank you very much for your love and support. God bless you all. Jai Hind.